सो ही गाईज क्या सब सब लोग वेलकाम बैक टेकरेंशिक आज की सूडियो में फाइनली मैं लेकर रहा हूं IP 2020 का एप इनके यह एप फुली अटमेटीड आप आपको इसमें कुछ नहीं करना है एक बार आपको को वन टाइंटाइश है मैं इसके बास आपको सिंपल से इस सब्कुछ नहीं कोई जूरत नहीं है यह कहते हूं सब कुछ एस खुछ प्रयू आपको खुज से करणा हुज़िये दो अपने आप सब को जाओ अपडेट होता रहेगा इस IPL के लिए यह फाइल में तो अगर आप इस आपको देखना चाहते हो तो आपको यह वीडियो पूरी देखने हैं भी एंड इसमें एक-एक फीचर में आपको डिटेल में बताँगो जो भी आपको इस आप के अंदर आपको मिल जाएगा तो सबसे पहरे तो भी मैं आपको दिखा रहा हूँ यहां पर एप जाओ में फोन के अंदर इंस्ट्रोल है तो आपको साइड में जाओ फोन की स्क्रीन आपको दिख रही होगी तो यहां पर देख सकते हो यहां पर आपको Aype ne 2020 नाम से एक app लिख रहा हुगा तो मैं अभ इस app को जब open करता हूँ जैसी open किया तो आप देख सकते पर midnightने साठी से फोर सिस्ट्रों की से अधी है उपको उत जाती है उससे भी कर दूब तो आपको उपर आपको countdown टाइमर मिल जाएगा जो कि 30 days 5 hours 44 minutes and 25 seconds पर अभी चल रहा है तो यह date guys मैंने 15th of April की set की हुई है and यह guys dynamic है यहाँ पे internet से ही यह date बगरा change हो जाएगी इसमें आपको कुछ tension नहीं कि जोद नहीं है जो भी IPL के आगे updates बगरा आएंगे उसी साफ से यह timer change हो जाएगा तो उसके बाद यहाँ पे यह भी बता दूँ कि जब भी guys IPL का कोई match live चल रहा होगा तो उसके इसाफ से यहाँ पे जो आपको counter timer दिख रहा है तो यहाँ पे timer की जगा आपको जो live score है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगे इसका जो एक screenshot है वो भी आपको यहाँ पे side में देखने को मिल जाएगा उसके बाद guys यहाँ पे आपको जाओ नीचे मिल जाएगा IPL live score तो यह screen separate screen और guys इस screen को भी अगर मैं click करूँ तो यहाँ पे आपको नीचे not fair मिल जाएगा इट विल भी अवैलिबल on 29th March तो यह guys जही है यह file में अपडेट कर दिया लेकिन यह app जब पहले गा installed है तो इसलिए यहाँ पे 29th March लिखा होगा और इसको मैं अपडेट कर दिया 15 April 15 April भी मैंने नहीं रखा मैंने simple से यहाँ लिख दिया है after first match तो यहाँ पे आपको जो यह screen है उसके आपको यह screenshot मिल जाएगे and guys यह next level thing है क्योंकि guys यहाँ पे API के थ्रूँ में क्या कर गया है यहाँ पे live जो यहाँ पे screen हमारे live scores के screen है के अंदर आपको match के scores तो मिलेंगे यहाँ पर information मिल जाएगा information के साथ यहा पर आपको live commentary का भी option है वो मिल जाएगे इसके साथ यहाँ पर आपको match का score card है वो भी यहाँ पर मिल जाएगा तो बहुत इछी चीज़ाँ आपको screenshot यहाँ पर दिख रहे हुँगे यह जो स्क्रीन शोट है यह पुराने जो पिछले साल के IPL मैच है उसके आपको स्क्रीन शोट दिख रहे होंगे यह यहां पर सेम ऐसे ही आपको मिल जाएंगे तो उसके बाद यहां पर लाइब स्कूर्स का तो हो गया यहां पर मैं बात करता हूँ यहां पर पॉइंट स्क्रीन शोट साल में मिल जाएगा जहां पर आपको आपको इसे क्रिकट रोल्डप 2019 का पॉइंट स्क्रीन बनाने के लिए यह जो टेबल आइजमेंट का जो ले आउट है है Spideriva ये जाए आपको फिल आ आपको जाएगा अगर मैं स्क्रीन को ऑपन करूंगा तो यहां पर आपको ब्लैंच स्क्रीन स्क्रीन मिलेगी क्योंकि यहां पर IPL है वो suspend हो चुक है 50 अपरें तक अबडेटिक शेडियूल वगरे वो अभी तक कुछ भी नहीं है तो यहां पर जो हम API यूज कर रहे थे वहां से जो पिछला शेडियूल है जो खट चुक है जाँगा यहां पे schedule की screen के अंदर आपको upcoming और all matches यह दो टैप मिज रहे होंगी तो यहां पर क्या चीज़ है यहां पर upcoming में क्या होगा जो भी matches नहीं आने वाले होगे जैसे जैसे match होते जाएंगे जो match हो जुक है वो यहां पर इस list में नहीं शोओंगे upcoming side में वो match आपको नहीं देखेंगे जो भी upcoming matches होगे जो आगे आने वाले हैं वहीं शोओंगे एड़ अगर मैं यहां पर all matches पर जाता हूं match का venue की match कहां पर हो रहा है तो और matches के अंदर जैसे-जैसे match होते जा रहे हैं तो यहां पर venue के जो भी match का status रहेगा for example first match है MI vs CSK तो अगर उसमें Mumbai Indians जी जाती है तो यहां पर आपको Mumbai Indians born by dash defense यहां पर आपको यहां पर जो भी status रहेगा match का वह देखने को मिल जाएगा हर एक match में जो भी complete हो जुका होगा तो अब जो मैं इसको back करता हूं तो उसके बाद यहां पर आपको जो आपको प्रोबेबल प्लेइंग 11 का option रहे जाता है जिसमें कि आपको डेली matches के जो भी प्रोबेबल प्लेइंग 11 में इसकी fantasy tips जो कि dream 11 के होगे यहां पर प्रोवाइड करेंगे अपने users को एड यह भी crazy API के through है मैं खुछ से इसको handle कर रहा हूं तो इसको मैं daily update करता रहूंगा जो भी match आते रहेंगे तो यह update होता रहेगा एंड अब अगर मैं इस पर click करूँगा तो यहां पर यह show करेगा wait it will be available on 29th March तो जैसे guys यहां पर first match होगा उसी दिन यह available होगा तो इसका भी screenshot आपको यहां पर मिल जाएगा जो कि अप्लेट सकते हो कि यह कैसा आपको दिखेगा एंड इवन की guys यहां पर एक चीज में आपको बताना मूल गया कि यहां पर notifications आपको मिल जाएंगे automated notifications यहां पर क्या है कि जैसे यहां पर probable playing 11 मैं add कर दूँगा हमारी API के अंदर वैसे आपकी app के अंदर एक notification आपके users को मिल जाएगा जिससे कि क्या होगा guys यहां पर आपके users का engagement बढ़ेगा वो आपकी app पर ज्यादा time spend करेंगे notification अगर मिलते रहेंगे उन्हें and ultimately इससे क्या होगा आपकी earnings बढ़ेंगे क्योंकि यहां पर आपके ads का impression बढ़ेंगे and clicks भी ultimately बढ़ने माने हैं तो यहां पर probable playing 11 का सब कुछ हो जुक है तो next अगर मैं बात करूँ latest news तो latest news में guys आपको यहां पर क्लिक करूँ latest news जो भी ideal की news बढ़ना होगी वो आपको मिल जाएगी and यह भी guys API की उपर based है सब कुछ आपको API की उपर based ही मिल रहा है तो इसलिए मैंने आपको starting में कहा था आपको और भी कुछ करने के जोद नहीं है आपको just one time setup करना है and setup भी guys क्यों करना है क्योंकि यहां पर automated notifications जो मैं आपको कह रहा हूं उसके लिए आपको जो आपका app id और जो rest API की होती है वाने signal की वो आपको देनी पड़ेगी उस अगर वो आप provide नहीं करोगे तो यहां पर आपका जो automated notifications जो आपके user को वो नहीं मिलेंगे तो यहां पर latest news की screen में guys अगर मैं कोई भी news वगर open करना हूं तो यहां पर आप देख सकतो है हमारे news open हो चुकी है मैंने first वाली screen open कर लिया है तो यहां पर news open हो चुकी है मैं scroll कर गया है इसको कोई user वो बढ़ सकता है बहुत अराम से यहां पर guys यह जो आपको space लिख रही है यहां पर banner ad भी मिल जाता है आपको यहां पर पता नहीं क्यों नहीं show गर रहा में भी यहां पर मुझसे जब यह invisible approach हो गया होगा जिससे यहां पर यह show नहीं कर रहा होगा लेकिन आपको एक जो screenshot है वह आपको side में मिल जाएगा जहां पर एक demo ad आपको मिल जाएगी उसी के साथ साथ जैसे भी कोई user यहां पर कुछी भी news पर click करता है तो उसको एक interstitial ad भी show होगी और गाइस interstitial ad show होने के 50% chances है कि जब भी user show करेगा open करेगा कोई news तो उसको 50% chance है कि एक interstitial ad देखने को मिले तो यह भी guys randomly मैं choose कर रहा हूँ कि अगर तो एक number choose कर रहा हूँ और अगर तो वो number even है तो यहां पर add show होगी वरना नहीं होगी तो यहां पर आप देख सकते हो यह जो हमें add इसको मैं close करता हूँ और यहां पर जो user है वो अपनी news पढ़ सकता है तो इसको मैं भी back करता हूँ तो कुछ इस तरह से यहां पर आपको news का section मिल जाता है automated notifications जो आपको news section और जो probable playing 11 predicted playing 11 है उसमें आपको automated notifications मिल जाता है तो अभी यह चीज़ हो चुका है तो इसी के साथ सब गाइस अगर मैं नीचे आँ तो आपको एक banner add मिल जाएगा जो कि एक natively added banner add लग रहा है तो उसके बार गाइस यहां पर जो team screen आपको मिल जाती है team screen जो भी obvious है जो भी सारी की सारी teams है वो यहां पर लिचेट है और आप देख सकते हो कुछ इस तरह से यहां पर इसका design मैंने बनाया है जाती है history screen के अंदर जो भी यहां पर history winners है IPL के वो यहां पर आपको मिल जाएंगे और यहां पर एक banner add भी आपको मिल जाएगा natively added और चैसी की बनता यहां पर back press करता है तो उसको एक interstitial add भी यहां पर शोगी यहां पर नहीं होरी जहां पर आपको आपको एक banner add भी आपको नीचे एक banner add मिल जाता है जैसे की बनता यहां पर back press करता है तो आपको यहां पर एक interstitial add जो बशुचित को देखने के मिलेगी यहां पर नहीं शोग रही तो इवन कि गाईज मैं यहां पर अगर बात करी रहा हूं एड्स की तो यहां पर लाइज के अदर भी गाईज जो लाइज मैं चल रहा होगा तो वहां पर आपको एक banner ad मिल जाएगी एड्स हर एक 15 seconds के बाद 50% जोगा चांसिज होगे कि एक interstitial ad user को शोगी यहां पर भी गाईज मैं जो same चीज यूज कर रहा हूं 50% चांसिज इसलिए क्योंकि मैं एक random numbers शोज कर रहा हूं जिसमें कि अगर तो अगर वो number even है तो ad show नहीं हो रही है अगर और number है तो ad show हो रही है ad even कि जब भी match यहां पर home screen के अंदर आपको मिल जाएगा home screen के अंदर भी अगर live match चल रहा होगा और इसको test करो और यहां पर एक हो चीज रहेगी यहां पर अपको three dots menu के अंदर आपको privacy policy and disclaimer का भी option यहां पर मिल जाएगा तो disclaimer के अंदर गाईज यहां पर disclaimer गाईज यहां पर show नहीं और I don't know why तो यह fix मैं कर दूँगा और उसके बाद यहां पर privacy policy पर अगर मैं क्लिक करूं तो यहां पर यह website जो privacy policy host की हुई है मैंने third party website है तो उसके अंदर host की हुई है तो यहां पर आपको privacy policy open हो जाएगी तो यह थी guys हमारी IPR 2020 की app जो कि fully dynamic app है API को use कर रही है किस API को use कर रही है वह मैं आपको आप अगली आने वाली videos में बताऊंगा अगर आपकी request होगी तो वरना है आपको आपको नहीं बता रहा कि यह कौन सी API को use कर रहा है यह जरूर बता दूँगा क्योंकि guys यहां पर जो fully automated चीज़ है तो यहां पर तीन चार अलग अलग जगा से API को मैं इकठा करके एक app के अंदर यूज की है तो guys I hope आपको यह app जब अच्छी लगी होगी जब डिस्क्रिप्शन में जब इसको download करो and test करो आपको demo app यहां भी मिलेगी यहां पर जो भी demo ads हैं वहीं आपको मिलेगी test mode ads तो जब test करो and मुझे बताओ कैसे लगी and guys हमारे चैनल को subscribe कर लेना तकि आगे जो आने वाली वीडियो जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इसको अपनी खुद की app बना सकते हो purchase करना को आप कैसे कर सकते हो तू subscribe कर लेना and bell icon को दुबार लेना ताकि आपको notification ने जाए hopefully आपको वीडियो अच्छी लगी होगी and guys like कर देना, thanks for watching, bye bye